नमस्कार दोस्तों, आपके अपने vedic astro life YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कन्या राशि वाले जातकों का मई 2024 का महीना कैसे रहने वाला है। क्या मई के महीने में आपका भाग्य उदय होगा या फिर नहीं? क्या मई 2024 में आपको कोई शुभ समाचार मिलेगा या फिर कोई खुशखबरी की प्राप्ति होगी या फिर नहीं? तो हम आपको बताएँगे कि मई 2024 में आपके जीवन में क्या-क्या बदलाव देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटे के बटन पर क्लिक कीजिए, जिससे कि हमारी वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि इसमें कही गई बातें आपको अच्छे से और स्पष्ट समझ में आ सकें। तो आइए चलते हैं वीडियो की ओर। सबसे पहले हम बात करेंगे कि कन्या राशि वाले जातकों की कुंडली में कौन से ग्रह कहाँ विराजमान हैं और आपको कितना अच्छा फल देने की प्राप्ति करेंगे और ग्रहों की दृष्टियाँ कहाँ कहाँ जा रही है, ये भी हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले आइए जानते हैं कि कन्या राशि वाले जातकों की कुंडली में केतु आपके लगन में विराजमान हैं। सिक्स हाउस में कुंभ राशि के साथ शनि विराजमान है। आपके सेवन्थ हाउस में मीन राशि के साथ राहु बुध मंगल विराजमान है। वहीं एट हाउस में मेष राशि के साथ सूर्य और शुक्र विराजमान हैं और आपके नाइन्थ हाउस में वृषभ राशि के साथ देवगुरु बृहस्पति विराजमान हैं। तो आइए चलते हैं कि कन्या राशि वाले जातकों के जीवन में क्या परिवर्तन देखने को मिल सकता है मई 2024 में। तो आइए सबसे पहले जान लेते हैं कि कन्या राशि वाले जातकों का स्वास्थ्य कैसा रहेगा, क्योंकि कुछ लोगों के पास पैसा तो बहुत रहता है बट उनका स्वास्थ्य सही नहीं रहता है। कन्या राशि वाले जातक ज़्यादा से ज़्यादा अपने करियर को लेकर काफ़ी ज़्यादा परेशान रहते हैं, क्योंकि उनका एक से ज़्यादा काम रहता है या फिर एक से अधिक कार्य करते हैं। तो बता दें कि कन्या राशि वाले जातकों का मई 2024 में जो आपका स्वास्थ्य है अच्छा रहने वाला है, कोई भी इशू नहीं होगी, बट थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, जैसे कि सिर में दर्द हो सकता है, अनिद्रा की समस्या हो सकती है। तो 15 मई तक आप अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान दें, बाकी कोई दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पर आपके ज्ञान में वृद्धि देखने को मिल सकता है। यहाँ पर आप ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को ग्रहण करने की कोशिश करेंगे और अगर आप किसी चीज़ के बारे में सर्च कर रहे हैं या फिर पढ़ाई कर रहे हैं तो उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानने की कोशिश करेंगे। फिर उसके बाद बात करते हैं कि कन्या राशि वाले जातकों का मई 2024 में आपका प्रेम प्यार कैसा रहेगा। तो यहाँ पर बता दें कि कन्या राशि वाले जातकों का जो प्रेम प्यार है मई के महीने में अच्छी रहने वाली है, कोई बड़ी इशू नहीं होगी।
और साथ ही बता दें कि अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं, कन्या राशि वाले जातक अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं तो यहाँ पर आपका पढ़ाई में मन लगेगा और काफ़ी ज़्यादा आप अपने पढ़ाई में ध्यान भी देंगे। और जो कन्या राशि वाले जातक हायर एजुकेशन के लिए जाना चाहते हैं बाहर पढ़ने, या फिर अगर आप कुछ साल के लिए अपनी पढ़ाई रोक रखे थे तो यहाँ पर फिर से आप हायर एजुकेशन की ओर जा सकते हैं, आप बाहर जाकर पढ़ाई ले सकते हैं। अगर आप एडमिशन करवा सकते हैं मई के महीने में तो वहाँ पर आपको सफलता की प्राप्ति होगी, आपको कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। और कन्या राशि वाले जातक जो पहले से ही अपने प्रेम संबंध में हैं, अगर आप लव मैरिज या फिर प्रेम विवाह करना चाहते हैं तो यहाँ पर विवाह के पूरे पूरे योग हैं, लेकिन आपको यहाँ पर प्रेम विवाह नहीं करना है, अन्यथा आप आगे चलकर काफ़ी ज़्यादा परेशान हो सकते हैं, क्योंकि आपके सेवन्थ हाउस में राहु विराजमान हैं। अगर आप अभी प्रेम विवाह कर लेंगे तो बाद में आपको कई मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है, तो इसलिए अभी आप इंतज़ार कर लीजिए। और जैसे ही राहु आपके एट हाउस में जाएगा तब आप प्रेम विवाह कर सकते हैं, तब आपको कोई भी समस्या नहीं होगी। लेकिन अभी आप प्रेम विवाह मत कीजिएगा, अन्यथा आपको ही प्रॉब्लम होगी। बात करते हैं कि आपका वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा मई 2024 में। तो जैसा कि हमने बताया है कि आपके सेवन्थ हाउस में राहु विराजमान है, तो आप कितना भी कोशिश करेंगे अपने वैवाहिक जीवन को सही बनाने के लिए, लेकिन कहीं ना कहीं गलती हो सकती है या फिर मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से आपके वैवाहिक जीवन में, दाम्पत्य जीवन में लड़ाई झगड़े उत्पन्न हो सकते हैं। और यहाँ पर जब लड़ाई झगड़े उत्पन्न होंगे तो फिर रिलेशन भी आपका खराब होगा। तो इधर आपके एक साल तक जब जब तक राहु का राशि परिवर्तन नहीं होगा तब तक कन्या राशि वाले जातकों के वैवाहिक जीवन में नोक झोंक बनी रहेगी। तो इसलिए कन्या राशि वाले जितने भी जातक या फिर जातिका हैं तो आप एक साल तक वेट कर लीजिए। जैसे ही राहु का राशि परिवर्तन होता है वैसे ही आपके वैवाहिक जीवन में थोड़ा सा अच्छा रिजल्ट देखने को मिल सकता है। अगर आप अभी गलत डिसीजन ले लेंगे तो आपका वैवाहिक जीवन पूर्ण रूप से खराब हो सकता है। इसलिए आप एक साल तक किस, किसी भी तरह से अपना वैवाहिक जीवन संभाल कर चलिएगा। अब आइए जान लेते हैं कि आपका व्यापार कैसा रहेगा मई 2024 में। तो कन्या राशि वाले जातकों का व्यापार मई के महीने में काफ़ी शानदार रहेगा, आपको अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। अगर आप इलेक्ट्रॉनिक से जुड़े कार्य कर रहे हैं या फिर ऑनलाइन से जुड़े कार्य कर रहे हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा रिजल्ट देखने को मिल सकता है। वहीं बात की जाए कन्या राशि वाले जातकों का नई नौकरी के लिए क्या स्थितियां हैं, तो दोस्तों यहाँ पर आपको नई नौकरी से लाभ देखने को मिलेगा। अगर अगर आपके पास नौकरी नहीं है तो यहाँ पर नई नौकरी के पूर्ण पूर्ण चांस हैं। अगर आप प्रयास कर सकते हैं तो यहाँ पर आपकी नौ, नई नौकरी लग सकती है। अगर आप अपनी पुरानी नौकरी छोड़ना चाहते हैं तो आप बिल्कुल छोड़कर न्यू ज्वाइन कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अगर आप मार्केटिंग सेल्स का कार्य कर रहे हैं तो वहाँ से आपको लाभ देखने को मिल सकता है। साथ ही बता दें कि आपके छोटे भाई बहन से आपका संबंध काफ़ी अच्छा रहने वाला है। मई के महीने में आप अपने छोटे भाई बहन के साथ ज़्यादा समय बिताएंगे। और साथ ही बता दें कि यहाँ पर आपका जो साहस पराक्रम है वो काफ़ी अच्छा रहेगा। आप बहुत ही ज़्यादा अपने काम को लेकर एनर्जेटिक रहेंगे। तो दोस्तों मई 2024 में आपको ये सारी चीज़ें देखने को मिल सकती हैं। अगर आप सभी को हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए।